नमस्कार बहुत स्वागत है आपका यह महिना स्रीकृष्ण को ही समर्पित है मानेता यह भी कहता है माकैसिश महा से सतियुक काल का आरंब हुआ था और इस दिन किया गया दान निजनद ही होता है माकैस पुर्णि माहा का बरत और पुजा से भगवान विश्णु की विशेस किपा मिलती है और इस दिन अगर तुलसी की जड़ की मिट्टी से अगर आप असनान करें यानि कि किसी भी आप घर में नहा रहे हैं तो पाणी में डाल के नहाएं आप चाहें तो किसी पवित्रे नदी स्वरोवर में भी असनान कर सकते हैं और इस दिन जो भी आप दान करेंगे उसका 32 गुना फल मिलेगा इस दिन सत्नायन भगवान की कथा करने का कराने का और पूजा करने का भिधान है सुब मुर्द क्या है साथ दिसंबर को ब्रत रखा जाएगा पुनिमा की सुरवात सुबर साथ दिसंबर को आट बचकर एक मिन पर होगी इस दिन कुछ कारे हैं जो भूल कर भी नहीं करना चाहिए जैसे कि सुबह जल्दी उठीए पवित्री नदी स्रोवर में स्नान कीजिए आप उपवास कर सके तो अच्छा है वरना आप लहसन प्याज मांस मंदिरिया का सेवर ना करें पूजा पाठ साप सफाई इ पर भोग लगाए। और दान आपको चरूब करना है। परेसानियां बहुत हैं सपने भी बढ़े हैं और जब उन सपनों को पूरा करने में परेसानिया आए थोड़ा सदिल बैठ जाता है। कभी कभी तो रातों की नींद उर जाती है कभी सत्रू इतने परिसान करते हैं कि लगता है सब कुछ खत्म हो रहा है अब ऐसे में दो ही मार नजर आते हैं या तो सब कुछ छोड़ दे या फिर डटके सामना करें अब डटकर सामना भी व्यक्ति करें तो कितना करें कई बार त तो बहुत बुरी तरह से फस जाते हैं तब वहां से बाहर निकलने के रास्ते नहीं मिलते आज हम आपको लाल मिर्च लाल मिर्च तो हर किसी के घर में होता है लाल सुखी वे मिर्च अब जीवन के हर बाधा को दूर करने के लिए ये लाल मिर्च रामवानुपाय का काम करती ह क्योंकि आज जो हम आपको टोटके बताने बाले हैं इस टोटके को आप करके जीवन की हर कटनाईयों से बाहर निकल सकते हैं तो सबसे पहले तो एक बात जान ले अगर आप करजों की समस्या से परिशान है या पैसा आपका कहीं फस गया है जीवन में कैसी भी धन की समस्या हो एक छोटा सा प्रियोग करें देखिए आप रोज नहाते भी होंगे भगवान सूरी को जल भी देते होंगे यह हमें पता है क्योंकि अमुमन हर ब्यक्ति नहा कर भगवान सूरी को जल अरपीत करता है नहीं करते हैं तो कोई दिकत नहीं लेकिन रभी बार के दिन से शुरू करके लगातार 27 दिन तक यह आपको प्रियोग करना है अगर आप महिला है तो लगातार 21 दिन तक प्रियोग करें तो धन की मुस्किलों से बाहर निकलने के लिए यह प्रियोग बहुत सिंपल है इसको कीजिएगा आपको लाव होगा लाल सुखी वी मिर्च के बीज वैसे आपको मार्केट में भी बीज मिल जाएंगे या फिर आप थोड़ा सा लाल सुखी मिर्च खई के लिए उसमें से बीज निकाल कर एक डबे में स्टोर कर ले अब या तो 11 दाने ला हनुआ सुरे से प्रार्थना करें कि जीवन में जो धन की मुस्किल है जो लोग आपके पैसे लेकर बैठ गया हैं जो करजों की समस्या है जैसे भी धन को लेकर कोई भी प्रेसानी हो उनसे प्रार्थना करें और वहीं पर हनुआन चाली साप का पार्ट कर लीजे खड़े ख आप नहीं कर पा रहें, किसी काम बस आप घर से दूर हैं, आप नहीं कर पाएंगे, छूट जाएगा, कोई बात नहीं, आपके कोई घर के लोग ही आपके बदले में कर देंगे, तो ये मिर्च बड़े जादू का काम करते हैं, इसको करके देखिए, आपको लाब होगा, अब हम दूसरी बात करते हैं, कभी कभी क्या होता है न, आपके सत्रू बिरोधी दुस्मन बहुत परिसान करते हैं, आपको तो पता है, जीवन में सुख दुख आते जाते रहते हैं, लेकिन अगर सिर्फ दुखी दुख हो, सुख का नामों निसान ना हो, तब तकलीफ होती है, बहुत बहुत कुछ ऐसी समस्या होती है, कि जो खत्मी नहीं होती, अब इन समस्याओं के कारण, आपके जीवन में हर काम में रुकावटे आती है, बाधाये आती है, आपका मनोबल तूटता चला जाता है, ऐसे में एक छोटा सा टोटका, जो आपको इन तमाम परिसानियों समस्याओं से बाहर निकालेगा, तो आज लाल मिर्च के टोटके बहुत सिंपल है, आज हम आपको बताएंगे, चलिए, आपको लगे कि सत्रू बिरोधी बहुत एक्टिव हो गया है, बहुत परिसान कर रहे हैं, आप बैपारी हैं, यहां सत्रू सत्रूता निकाल रहे हैं, आप सौप कीपर हैं, यहां पर यह हाल है, आप जॉब करते हैं, आपके ओफिस में सत्रू हैं, क्या करेंगे, देखें किसी भी मंगलवार या सनीवार की रात आपको यह काम करना है, क्योंकि मंगलवार और सनीवार की रात तोटके अगर किये जाएं, तो वो विसेज फल द लेकिये पाच लाल सुखी मिर्च लेने अपने अपने सर से उल्टे हात में रखने या यानिन हात में रखिए सक्त्रु का नाम लेते हुए पाँच बार अपने सर से उल्टावार ल इस मिर्ची को आप उस मिट्टी में जो आपने गड़ा किया है उसमें डाल दें मिट्टी ढख दें बिना पीछे मुरे घर आजाए सत्रु आपको परिशान नहीं करेंगे वो सांथ हो जाएंगे खुद बखुद बहुत सिंपल है यह प्रियोग करना और यह प्रियोग जब क करने के लिए यह प्रियोग रामवान है इसका प्रियोग कीजे सत्रु आप से सत्रुता रखी नहीं पाएंगे आपको प्रिशान कभी नहीं कर पाएंगे अब हम बात करते हैं कभी कभी क्या होता है न जीवन में बहुत सारी परिसानिया होती है रातों की नींद खो जाती है आपको समझ में नहीं आता इन मुश्किल हालवातों से आप बाहर कैसे निकलें तब एक छोटा सा काम करें 21 सुखी वी लाल मिर्च के बीज ले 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 रात में सोने के पहले एक कागच पर रखकर इसको अपने सिराने रख ले और अगले दिन इसको अपने सर के उपर से साथ बार वार ले और ले जाकर अपने घर से बाहर फेग दे आप चाहें तो पानी में सुखी लाल मिर्च के बी जीज डाल कर भी अपने सिराने रखकर बाहर फेक सकते हैं इससे जीवन की समस्त परिसानिया दूर हो जाती है अब आते हैं आपके बिजनस पेप साय पर कई बार होता है आपका बिजनस अच्छा नहीं चलता लाग परियास कर लो लगता है किसी की नजर लग गई है तब क्या करेंगे एक छोटा सा काम करें बिजनस की काम की बाधाओं को दूर करने के लिए एक लोटा पानी ले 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 या एक जग पानी ले ले गलास में भी ले सकते हैं उसमें 21 दाने लाल मिर्च के डाल दें अब इस पानी को अपने उपर से साथ बार उल्टा वार ले घर से बाह हाई दूर होगी किसी की भी नजर हाई बद्धुआ दोस हर तरीके परिशाने से मुक्ती मिलेगी कई बार होता है लोग घर में बिमार पर जाते हैं जल्दी ठीक ही नहीं होते हैं दबा भी काम नहीं करती एक छोटा सा काम कीजेगा साथ लाल मिर्च ले ले बिलकुल साबूत सुंदर सा देख कर लीजिए अब थोड़ा सा काला तिल ले ले और फिटकरी का छोटे छोटे चोटे टुकरे ले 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 तुक्रे मिल जाए तो अच्छी बात है और इसके साथ ही जाइफल जाइफल आपको मार्केर में मिल जाएगा छोटे बच्चों को जब तेल लगाया जाता है तो तेल के कटोरी में जाइफल को रखा जाता है ताकि बच्चे को नजर ना लगे तो आपको मारकेर में पूजा समंगरी के दुकान में मिल जाएगा जाइफल ले आईएगा अगर जाइफल नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं आप साथ काली मिर्च ले लीजिएगा अब इसको लाल कपड़े में बांध कर पोटली बना ले जो बेक्ती बिमार हैं उनके सिरहना सुक्र बार के दिन रात में रख दे अगले दिन इस पोटली को पीपल के पेड के नीचे यानि सनी बार की सुबह चुपके से रखाएए पीछे मुड़कर मत देखिएगा उनके स्वास्त में जो परिसानी होगी वो समाप्त हो जाएगी और धीरे धीरे वो ठीक हो जाएगे बहुत सिंपल प्रियोग है काम की समस्त बाधाएं भी दूर करेगा स्वास्त भी अच्छा करेगा